नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चेनल में दोस्तो एक और महतुपून जानकरी के साथ हम एक बार फिर आजी रहें आप लोगों की सेवा में दोस्तो आज की इस वीडियो में कुछ एक ऐसी चीजों के बारे में हम आपको बताने वाले हैं जिनको खाकर भी वजन कम किया जा सकता है दोस्तो बहुत ही कम लोगों को पता होगा कि खाना खाने से वजन नहीं बढ़ता है जियां वजन बढ़ने के कई दूसरे कारण होते हैं जिसमें की अव्यवस्तित लाइफस्टाइल, खाने पीने में लापरवाई और वर्काउट की कमी सबसे मेन कारण होता है दोस्तो विशेशग्यों का मानना है कि खाते खाते भी वजन कम किया जा सकता है बस जरूरत से ज़्यादा मातरा में ना खाया जाए दोस्तो ताजा फल, सबजिया, नट्स और बीच कुछ ऐसे खाद्यपदार्थ होते हैं जिन से वजन कम होता है इन्हें खाने से एक और जहां वजन कम होता है तो वहीं शरीर के पोशन में भी कोई कमी नहीं आती है यानि कि शरीर भी पोशन से युक्त रहता है दोस्तो न्यूट्रिशियन्स का केना है कि आप जितना अधिक पोश्टिक खाना खाएंगे आप उतने ही ज़्यादा स्लिम रहेंगे साथी आप भुका भुका भी महसूस नहीं करेंगे अगर आप वाकई अपना वजन कम करना चाहते हैं तो अपने खान पान में ऐसी चीज जो प्रोटीन और फाइबर से भरपूर हो इन चीजों को अगर आप लोगों ने लिया तो यह आपके लिए फाइदेबन रहेगा इनके सेवन से पाचन क्रिया सही बनी रहती है पर इन सब के साथ ही इस बात का भी आपको ख्यार रखना है कि आप जो भी कुछ खाएं उसमे बोजन की डाइट किस प्रकार की होनी चाहिए जिसको अगर आप लेंगे तो आपका वजन भी कम रहेगा दोस्तों कार्बो हाइड्रेट को पचाने से कई ज्यादा क्यालरी प्रोटीन को पचाने में खर्च हो जाती है ऐसे में आपको क्या करना है कि और्गेनिक प्रोटीन का आपको सेवन करना है जी हाँ और्गेनिक प्रोटीन का अगर आप लोग सेवन करते हैं तो इसकी मदद से आपके वजन को घटाने में आपको बहुत ज़दा हेल्प मिलती है दोस्तों आप नारियल का सेवन कर सकते हैं जी हाँ नारियल में मेडियम चेन फैटी एसिट पा मिल कर सकते हैं जी हाँ तूना और शौलमन मचलियों का सेवन करने से पाचन करिया सक्रिय बनी रहती है और यह हेल्थ के लिए काफी अच्छी भी होती है इनका सेवन करने से आपकी तमाम प्रकार के पोशक तत्वों की कमी दूर हो जाती है शरीर में इससे आपको एनरजी भी मिलती है और यह वजन को कम करने में भी काफी हद तक सायग होते हैं लेकिन एक लिमिट में रेकर इनको खाएं तो इसके लावब दोस्तो ग्रीन टी भी वजन कम करने में बहुत ज़्यादा हेलफुल होती है जी हाँ ग्रीन टी में केटे चिन नाम का एक एक्टिव तत्व पाये जाता है साथ ही इसमें मोजूद केफिन की मात्रा भी मेटाबोलिज्म को एक्टिव बनाये रखने में काफी ज़्यादा हेलफुल होती है दोस्तों आपको हरी पत्तिया वाली सब्जी का सेवन ज़्यादा से ज़्यादा करना है जी हाँ गाड़ी हरी पत्तियों जैसे की पालक की सब्जी हो गई या फिर ब्रोकली की सब्जी हो गई इन सबी सब्जियों में परियाप्त मात्रा में फाइबर मौजुद होता है जो कि वजन घटाने में काफी helpful तो होता ही है साथ ही या आपकी health को भी काफी ज़्यादा सुधारता है अगर किसी किसम की कोई परिशानिया आपकी health को ले करके है तो वो सारी परेशानियों को धीरे धीरे करके हरी पत्तेदार सब्जिया दूर कर देती है इसके अलावा दोस्तो दाल चीनी बहुत ही helpful होता है वजन गटाने में या भारती वियंजनों में मुख्य रूप से प्रयोक्त होने वाला दाल चीनी एक खास मसाला माना जाता है जो पेट की सेहत के लिए काफी ज़्यादा फाइदेवन माना जाता है इसे पाचिन किरिया सोचारू रूप से चलती है लेगिन फिर भी वही बात हम कहेंगे कि ज़्यादा मातरा में इसका सेवन नहीं करना है इसके अलाबा आकरी चीज़ आपको बताएं जो कि है टमाटर जी हां टमाटर वजन को कम करने के लिए बेहदी कारगर उपाई है ये भी मेटाबोलिजम की प्रक्रिया को सकरिये बनाएं रखने में काफी ज़्यादा है इससे मेटाबोलिजम आपका एक्टिव रहता है और आपको हल्प करता है वजन घटाने में दोस्तों ये सारे वो foods हैं जिनको आप खाते खाते भी अपना वजन कम कर सकते हैं बस आपको कुछ चीजों का ध्यान रखना है कि एक तो आपको तलाबुना खाना नहीं खाना है कोई भी एसी चीज नहीं खानी है जिसमें की वसा की मातरा ज़्यादा हो जी हां वसा और कार्वो हाइडरेट की मातरा ज़्यादा जिस खाने में होती है उसको अगर आप खाएंगे तो वो आपके मूटापे को बढ़ाएगा लेकिन जो जो चीजे हमने बताईए इनको खाने से आपका वजन गटेगा इसके अलवा आपको रेगूलर रूप में एक्सरसाइज वगेरा भी करती रहनी चीए हो सके तो योग वगेरा भी जरूर करें जो की आपकी वजन को कम करने में बहुत ज़्यादा मदद करेगा तो दोस्तो यही थी वो आज की जानकारी आप सभी लोगों के लिए जो अपने प्रस्तूत करी दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इस सब्सक्राइब के बटन को क्लिक कीजिए और पास में दिये गए इस बेल आइकन पर क्लिक करके इस ओल के बटन को प्रेस कीजिए लेटेस वीडियो सबसे पहले पाने के लिए